Meaning of Delegation Delegation का मतलब क्या होता है समझना Case Studies में ये बहुत ही तरीके से पूछा जाता है ध्यान से Delegation refers to the transfer of authority from superior to subordinate and entrustment Entrustment का मतलब होता है सापना Entrustment of responsibility and the creation of accountability for the performance Which helps a manager to extend his area of operation as without it His activities would be restricted to only what he himself can do Delegation refers to the transfer of authority ये transfer of authority की बात करता है कहां से superior to subordinate Subordinate से ये बात कही जाती है कि तुम काम करो ध्यान से इसको देखना अची तरह से फिर से मैं समझा रहा हूं ये क्या कहता है Delegation refers to the transfer of the authority from a superior to subordinate यानि superior subordinate को बोलता है The entrustment of the responsibility and the creation of accountability for the performance Which helps a manager to extend his area of operation as without it His activities would be restricted to only what he himself can do यहाँ पर आगिया S.R.H.S. मैं अब हम आपको एक case studies discuss करते है और किस case studies से आपको एक-एक बात clear हो जाएगी Sunya, पूरा delegation का funda clear हो जाएगा आगे जो भी हम पढ़ेंगे इसी के इर्दिगूद घूमेगा ध्यान से, ध्यान से सुनना यह है कुमार मंगलम बिर्ला सुपर बॉस अव अधित्या बिर्ला ग्रूप He is the CMD उनके H.R. डारेक्टर है यह विनोत कुमार बढ़माजी और उनके यानि H.R. डारेक्टर के नीचे काम करने वाले यह H.R. Executive है जिनका नाम है प्रशान्त कुमार ठीक है? सो अब इसको हम ऐसे करते था हम ऐसे करते हैं ध्यान से देखेगा ऐसे टॉप पे देखे ऐसे करते हैं यह है कुमार मंगलम बिर्ला जी उनके नीचे है H.R. डारेक्टर मेरे लिए एक Executive Assistant ढूंड़ो अब यह H.R. डारेक्टर है यह डारेक्टर के चेर पे बैठे है तो इस चेर के साथ Authority Injected है जो इस चेर पे बैठेगा उसको पावर मिलेगा वो पावर चेर के साथ मिला हुआ है यह सब काम करने का क्या काम? अगर हाइरिंग करनी है तो प्लेस्मेंट एजनसी हाइर कर सकते हैं एडवर्टाइजमेंट पेपर में दे सकते हैं IIM बिल्कुल फ्रेश चाहिए तो IIM का लेबल का चाहिए तो IIM से उठा लो कहीं सब यह अपले सकते हो There's no problem at all in this मेरी बात समझ रहो न वो चेयर के साथ authority है यानि HR डारेक्टर का चेयर के साथ जो डारेक्टर का चेयर है न उसके पास है authority है अब HR डारेक्टर को उपर से कुमार बाबू ने कहा कि मेरे लिए एक executive assistant ले किया हो देखो executive assistant PA नहीं होता executive assistant टेक्निकल आज बड़े-बड़े IIT आम करके they are executive assistant they are to the company because technically सारा काम इनके पास होता है top label का अब कुमार मंगलम बिर्ला बाबू के लिए आपको एक executive assistant होलना है लेकिन HR डारेक्टर ने कहा कि company की growth की और भी काम है जैसे IR issues है industrial relationship issues है अभी appraisal का समय चल रहा है appraisal नहीं हुआ तो लोग नराज हो जाएंगे increment नहीं होगा तो दीकत हो जाएगा HR director के पास IR issues है appraisal है promotions है बहुत सारे चीज़ उसको चल रहा है तो वो कह रहा है कि अगर ये भी काम मैं करूंगा तो मैं company के growth के लिए कंट्रिबूट नहीं कर पाऊंगा तो उसने क्या किया एक यंग भेक्ती आया था HR executive that is called the Prashant Prashant do you want to be dynamic in the organization really do you want to play a very very dynamic role CMD सहब को एक executive assistant चाहिए ये चाहिए मैं ये power तेरे को देता हूं responsibility क्या दिया कि executive assistant हो ना है उसके लिए power दिया authority दिया कि तू मेरे बिहाब पे चाहे तो placement agency hire कर सकता है मेरे बिहाब पे यानि इस power के कारण इस power के कारण इस power के कारण news paper में आद दे सकता है यानि recruitment process सुरू को sources of CV सुरू कर sourcing of CV कहा से आएगा कैसे आएगा short list कर उसको देख बहुत सारे recruitment process को follow कर यहाँ तक कि उसका staffing यानि कहने का मतलब कि उसकी interview करवानी है तो interview करा किसी तरह से कर उसको देख यार select करना है selection process में तुहा दिमाए अंती में तो final selection के समय में हम क्या करेंगे कि कुमार बाब को दिखाएंगे because ultimately उनको पसंद है तो दिखा देंगे कि उनका क्या है हमने selection करके उनको दिखा नहीं है जो final selection recruitment appointment होता है तो यह बात उन्होंने कहा अब बताओ यह delegation हुआ delegation कैसे हुआ क्यूंकि उसको authority दे गई कि तु यह power use कर सकता है और इस power के साथ responsibility दे गई कि सही बंदे का selection करना है अब एक बात बताओ एक बात बताओ परसांद ने बहुत महनत करी लेकिन सही नहीं था यानि कि सही executive assistant का selection नहीं हुआ यानि कि परसांद बुड़ी तरह से fail हो गया परसांद बुड़ी तरह से fail हो गया अब बताओ अब बताओ, कुमार बाबु के सामने जबाब देही इस बात की की आउटकम नहीं मिला, रिजल्ट नहीं मिला, इस बात की जबाब देही किस की है? बिनोत कुमार की है या परसांत की है? काम सही से नहीं हुआ, इस बात की एकाउंटबोलिटे, जबाब देही, HR डारेक्टर बिनोत कुमार जी का है या नीचे वाले परसांत का है? देहान से देखिएगा, इस बात की जबाब देही, HR डारेक्टर का है, to whom the कुमार बाबु, यानी कहने का मतलब कि अगर सही काम एक्सीक्यूट नहीं हुआ, सही तरीका से टास्क नहीं हुआ, सही तरीका से आउटपुट नहीं हुआ, तो सही तरीका से आउटकम नहीं तो HR डारेक्टर अपनी accountability से, अपनी जबाब देही से मुकर नहीं सकता है, अगर गला दबा नहीं काम होने की कारण, तो HR डारेक्टर का गला दबेगा, या परसांत का दबेगा, HR डारेक्टर का गला दबा जाएगा, उसकी ही गर्दन पकड़ी जाएगी, कि भाई, तुने ये कहके कि मैंने delegate कर दिया था, अपनी जान नहीं बचा सकता, अपनी जान नहीं बचा सकता, तो delegation का मतलब होता है, कि जिसके पास power है, वो power के साथ responsibility को, काम को, responsibility को, उत्रादाईत को, उत्रादाईत को, जिम्मेदारी को, अपने junior को, पास करता है, जुनियर की, ये responsibility होती है, कि उस काम को execute करे, उस power को use भी करे, और execute करने के बाद, वो क्या करे, with the proper responsibility, अपने senior को बोले, बताए, कि हमने ये काम किया, लेकिन, अगर ये काम नहीं हुआ, तो जिस senior ने काम delegate किया था, वो बच नहीं पाएगा, बिकाज जो senior जिसने काम नीचे दिया था, उसकी ownership है काम पे, उसे वो मुकर नहीं सकते। ये है पूरा delegation का खेल, अब इसमें जितने आपको हाथ पाउ मारना है, आपको मार लो, फिर से case studies बोलता हूँ, कुमार बाबू बिल्कुल टॉप में है, उनके company में HR director है, उसके chair के साथ authority बंदा हुआ है, उसके पास authority है, उसके पास power है, उसके पास power उसके chair में है, ये prescribed power है, उसको एक काम दिया गया, या उसके दिमाग में कोई काम आया, उसकाम को खुद ना करके, दूसरे को नीचे वालों को दे दे, ताकि वो दूसरे काम पे focus कर सके, अब नीचे वाला ब्यक्ति लिये गए power को यूज करते हुए, उसकाम को execute करने की कोशिस करेगा, अगर वो काम सही हुआ, तो बहुत बात कहके अपनी जान नहीं बचा सकता कि मैंने ये काम नहीं किया, तुने किया या नहीं किया, भाई तेरी ही responsibility है, तो जो punishment मिलेगा, काम नहीं होने का, वो मैनेजर को मिलेगा, इस केस में HR डारेक्टर को मिलेगा, चुकि उसने काम नहीं किया, यानि काम उसने नहीं किया, वे माना जाएगा कि काम उसने नहीं किया, भले ही उसने काम नहीं किया, उसके सबर्णिट ने किया, चिक उसको डेलिगेट किया गया था, लेकिन ये माना जाएगा कि HR डारेक्टर ने ये काम नहीं किया, this is all about the delegation, all about the delegation, बात समझ में आई, this is about the delegation, ये case studies है, आपने ये देख लिया, इसी के basis पे हम आगे बढ़ेंगे, जो करना है, करते रहेंगे, and that's how exactly we are going to go ahead for this, is it clear, ध्यान से देखेगा, एक एक वर्ट को हम समझेंगे, और आगे बढ़ने की कोसिश करेंगे, मिलिंग समझेंग आपको case studies समझ में आ गया, समझ में आ गया, ये definition भी आप फिर से पढ़ते हैं, और फिर से पढ़के देखेए, इस case studies के बाद, case studies में आप देख रहा है, कुमार बाबू, HR Director विनोत कुमार, देन प्रसांत कुमारे जग्सगरिब, HR Director ने delegate किया था काम, चुकि उसके पास authority थ और authority के साथ responsibility भी दिया था, लेकिन accountability टॉप लेबल पे director की है, accountability transfer नहीं होता, जब आप देही transfer नहीं होता, responsibility transfer होता है, जो नीचे किया जा सकता है, तो ध्यान से देखिया जाए, delegation उपर से नीचे हो रहा है, उपर से नीचे ही होता है, ये downward journey पे चलता है, अब ध्यान से Delegation refers to the transfer of authority from superior to subordinate, मतलब की superior यहाँ पे कौन है, HR director, subordinate कौन है, प्रिशान, विनोत कुमार is a what, is a superior and अब लोगे कुमार मिला, वो तो super है, वो तो superb है, उन्होंने delegate नहीं किया, उन्होंने कहा, कुसको, जिसके पास already power था, सौन जाए बात, फिर से line को पढ़िये, delegation refers to transfer of authority, from superior to subordinate, superior was विनोत कुमार बर्मा, and junior is what, subordinate is what, प्रशान्थ कुमार, entrustment मतलब सौपा गया, entrustment मतलब सौपा गया, of responsibility उतरदाहित को, and creation of accountability for the performance, accountability किसकी रहेगी, जब आप दही कैसे रखेगी, HR director, विनोत कुमार बर्मा का, which helps a manager to extend, इन्होंने क्या किया, manager को extend किया, area of operation, as without it, without it, his activities would have been restricted to only what he himself can do, अगर यह नहीं करते, तो company में कोई subordinate develop नहीं होगा, और वही कर सकते हैं हर दिन की इतना उनको करना है, this is all about, तो यह आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया, आगे अपनी भासा में समझने क्या है, a manager, no matter how capable is, कोई कितना भी ताकतवर क्यों ना हो, विरोत करमार बर्मा, कितना ही capable क्यों ना हो, he cannot manage to do every task on his own, सब कुछ हो खूद नहीं कर सकते, IR issue, appraisal, increment, he cannot do, the volume of the work makes it impractical, volume क्या हुआ, volume क्या है, IR issues है, appraisal है, इतने लोगों का appraisal करना कि कौन कितना उसकी rating आ गई, कैसे हुआ, किसको कितना increment है, इतना volumious work है, तो यह बात ही कहता है, the volume of the work makes it impractical for him to handle it all by himself, he cannot do, आज, ध्यान से देखिएगा, क्या manager, यानि कि विनोत कुमार बर्मा, अपने तीम में जितने लोग हैं, सब को, कई लोगों को काम डेलेगेट कर सकते, yes, delegation can be done to any number of subordinates, कुछ कुछ को दिया, कुछ उसको दिया, कुछ उसको दिया, कुछ उसको दिया, कुछ उसको दिया, तो delegation can be done to many people, right, but accountability of all delegation will remain with whom, विनोत कुमार बर्मा, ध्यान रखेगा, the volume of the work makes it impractical for him to handle it all by himself, as a consequence, result पे, if he desires to meet the organizational goal, focus on the objective and ensure that all work is accomplished, he must delegate authority, उनको प्ती पावर बातने चाहिए, following points will bring clarity in the delegation concept, एक-एक point को देखे, मुझे पता है कि आपको clarity हो गई, एक कुमार बाबू का example, एकदम जाबर दस्ता, आपके दिमाग में घुश गया, एकदम दिल में छप गया, है ना, exam में आप लीख दोगे, यह statement भी तो होना चाहिए, तो उसके लिए बात है चल रही है, देखो, 1. Delegation moves downward, आप देख रहे हैं, कुमार बाग लू, नीचे देख रहे हैं, चाहरा है, उसके नीचे आ रहा है, downward आ रहा है, Delegation moves downward, Delegation refers to the downward transfer of the authority from superior to subordinate, देख रहे हैं, superior, that is Vinodkumar बर्मा, subordinate, प्रशांत कुमार, यही आपको लिखना है, Next, Delegation is a prerequisite to the efficient functioning, अगर Vinodkumar बर्मा सारा काम खुदी करेंगे, तो बाद में वो कुछ भी नहीं कर बाएंगे, यह बात ध्यान रखेगा, यही बात लिखता है, Delegation is a prerequisite to the efficient functioning of an organization, because it enables manager to use his time on the high priority activities. Next point है, Delegation satisfy the recognition need, यानि कि जब प्रशांत इस काम को बहुत बढ़िया करेगा, यह बात करेगा कि, Chairman का Executive Assistant का selection मैंने किया है, आप देखो उसका self-esteem कितना बगा बढ़ जाएगा, उसको recognize मिलेगा, I have done it, I have done it. You know, आप बोलोगे किया सचमुच मैंसा होता है, कि Executive, Chairman के नीचे लोगों का recruitment करता है, yes, why not, why not, yeah, it happens, it clearly happens. जो young Executive होता है, उसके काम मिलता है, उसको delegate हुआ होता है, उसके पास delegate होके आ, उसने sort out करी, उसने सारी चिज़े करी. कई बार HR का बंदा, जो junior label पे है, उस ब्यक्ति का CV मंगाता है, उस ब्यक्ति की recruitment process सुरू करता है, जो MD बनेगा company के लिए. उसको काम मिलता है, तो MD को मैंने hire किया, इसको मैंने choose किया, इसको मैंने identify किया, उसको कितनी creativity होती है, आप सोच के देखो, self-esteem कितना बड़ा होगा ना कि मैंने ये काम किया, उसको तो ऐसा ही feel होगा कि, है HR director का appointment मैंने किया, आप सालो कोई बात नहीं, आगे देखते हैं, that's it, delegation satisfy the recognition need, यानि कि जो junior है, उसका recognition need बहुत आगे बढ़ जाता है, so होना चाहिए, it also satisfied the subordinates need for recognitions and provide them with the opportunities to develop and exercise initiative, चुकि वो initiative लेने वाला होता है, Delegation help manager, manager को help करता है, time भजता है, तो सही जगह यूज करेगा, Delegation help a manager to extend his area of operation, as without is, his activities would be restricted only to what he himself can do, Delegation can be taken back, अगर Vinod Kumar बड़मा को बीच में ही लगा कि परसांत सही काम नहीं कर रहा है, तो उसे Delegation back लिया जाएगा, उसकी power भी चली जाएगी, तो उसकी responsibility भी जाएगी and authority भी जाएगी, यानि कुसको जो power मिला था, वो भी चली जाएगी and उत्रदाइत हो गया ही, तो आपके exam में question आएगा, can delegation be taken back by the manager, answer is yes, अगर जिसको delegate किया गया है, like परसांत कुमार हमारे example में, अगर परसांत नहीं काम कर रहा है, तो परसांत से काम ले करके सप्रांत को दिया जा सकता है, बात में लगा कि सप्रांत परसांत से भी गया गुजरा है, तो फिर से परसांत को दिया जा सकता है, यानि delegation can be taken at any point of a time and delegation can again be given to the same person any point of a time, इसमें कोई rules and regulation नहीं है, all understanding, all IQ, all judgment of the Vinodh Kumar Burma, यानि manager का है, that's a point, moreover, the authority granted to a subordinate can be taken back and re-delegated to another person, परसांत से लेकर सुकांत को दे देगा, तो परसांत से taken, सुकांत को given, सुकांत not doing, taken from सुकांत, given to परसांत, और given to any Afghanistan, नहीं, मतला, जासा जोग, six, accountability remains with the manager, चाहे प्रसांत ने अगर काम नहीं किया, तो accountability जबाब दे ही जो है, वो किसकी है, विनोद कुमार बर्मा की है, तो अगर बिला सहाब पूछेंगे, कुमार मंगलम सहाब पूछेंगे, तो जबाब दे ही जो है, विनोद कुमार बर्मा की होगी, की काम सही तरीका से क्यों नहीं हुआ, तो अपनी accountability से, अपनी काम की ownership से, वो नहीं हो सकते, accountability chair की होती है, जो इस chair पर बैठता है, उसकी accountability है, उसे मुह नहीं मोर सकता, यही बात यह बोली जाती है, accountability remains with the manager, तो मुझे लगता है कि अब आपको delegation की काफी बाते समझ में आ गई, एक management guru साहब है, इन definition पढ़ रहे हैं, लाकि हमने यह कुमार बाबु का definition I think बिल्कुल clear कर दिया होगा, और आगे हर fundे clear करता हुआ जाएगा, यह थियो, हाल इमाम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, delegation of authority merely means the guarantee of authority to subordinate to operate within the prescribed limit, भाया तरे को यह यह authority दिया है, agency hire versus girl ऐसा कर, बस, so I believe आपको meaning of delegation absolutely clear हो गया,